हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग? Good morning everyone and I welcome you on Bankpur YouTube channel. कैसे आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और सबसे पहले तो आप सभी लोगों को wish you a very happy Diwali, right. और इस दिवाली मैं चाहता हूं आप सभी लोग बहुत मेहनत करें और होली तक आप सब लोगों का जॉब लग जाए। तो दिवाली से होली के बीच में आपने बहुत मेहनत करनी है और मेहनत करोगे तो डेफिनेटली होली तक आपका जॉब लग जाएगा, राइट। तो देखिए आज की जो क्लास है बहुत ही स्पेशल क्लास है। जैसा आपने देखा होगा कि मैं आज आपको Data Interpretation Special class है, तो डेटा इंटरप्रिटेशन में मैं आपको कैसलेट डीआई पढ़ाने वाला हूं। दो कैसलेट करेंगे, तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए और पहले क्वेश्चन पर मैं आ जाता हूं। पहला क्वेश्चन आप रीड कर लीजिए, मैं थोड़ा साइड में रहूंगा क्योंकि बहुत बड़ा सा क्वेश्चन है, हिंदी इंग्लिश दोनों में रीड करना है आपने। तो जो वो बच्चे हिंदी में रीड करना चाहते हैं वो हिंदी में रीड कर लीजिए, जो इंग्लिश में रीड करना चाहते हैं इंग्लिश में रीड कर लीजिए। और सभी लोग वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, जल्दी जल्दी सब लोग वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स के साथ। दिवाली वाले दिन भी आप लोगों की क्लासेस चलवा रहे हैं हम लोग, तो इमेजिन करिए how dedicated team we have in Bankpur YouTube channel, right. तो आपकी सक्सेस के लिए दिवाली तक का इंतजाम, आपका पढ़ाई कहीं डिस्टरबेंस ना हो, उन सब की चीजों का ध्यान रखते हुए आप लोगों के लिए क्लासेस प्रोवाइड की जा रही हैं। तो मैं आप लोगों को ना दो मिनट का समय दूंगा, दो मिनट के बाद मैं आपको क्वेश्चंस बताना स्टार्ट कर दूंगा और ये क्वेश्चन आप जल्दी से सॉल्व करिए। और जो भी आपको डेटा दे रखा है, I hope आप लोगों ने हिंदी में रीड कर लिया होगा। जो डेटा आपको दे रखा है वो आप लोगों ने हिंदी में रीड कर लिया होगा। तो देखिए अब मैं आपको ना क्वेश्चन दिखा रहा हूं। तो क्वेश्चन क्या है, देखो क्वेश्चन नंबर वन ये है। तो मैंने question number one and question number two ना एक साथ दिखा दिए हैं, सो that आप इसको सॉल्व करें। Question number one and question number two आपको देखो, क्वेश्चन नंबर वन ये है और क्वेश्चन नंबर टू, तो दोनों ही मैंने आपको एक साथ दिखा दिए हैं ताकि बड़े आराम से आप लोग इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाए, राइट। तो देखिए आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा और मैं आप लोगों के लिए टाइमर लगा देता हूं ताकि आ, मुझे पता रहे कि आप लोग कितने टाइम में सॉल्व करने वाले हैं। इधर मैं लगा देता हूं ताकि आप लोगों को दिखता रहे। स्टार्ट हो गया और टाइमर आपका स्टार्ट, अच्छा इधर दिखता है तो मैं यहां पर नीचे की तरफ लगा देता हूं, है ना। ये आपका टाइमर ऑन हो गया।
थोड़ा सा इसको ऊपर कर देता हूं ताकि कोई टाइमर देखने में भी आपको परेशानी ना हो। तो मैं आपको दो मिनट का समय दे रहा हूं, दो मिनट का समय आपके पास, आराम से क्वेश्चन को रीड करिए। दो क्वेश्चन भी आपके सामने मैंने दे रखे हैं, दोनों क्वेश्चन में क्या पूछा गया है वो आपको दिखाई दे रहा होगा, है ना। तो दो मिनट है आपके पास, दो से ढाई मिनट हैं। और once again a very happy Diwali to everyone. और मैं चाहता हूं इस दिवाली से लेके अगले होली तक आप लोगों का जॉब लगे, आप मेहनत करें। जैसे bankpur की टीम आप लोगों के लिए मेहनत कर रही है, हर दिन क्लासेस ले रही है, चाहे आपका फेस्टिवल हो चाहे कुछ भी हो, लेकिन आपकी क्लासेस को डिस्टर्ब नहीं कर रहे हैं, राइट। तो आप लोगों को भी उतनी ही शिद्दत के साथ पढ़ाई करनी है, उतनी ही मेहनत करनी है, समझे। अब मैं दो मिनट के लिए शांत रहूंगा। तो ये जो डीआई की स्पेशल क्लासेस मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं, आपने देखा होगा कि पंद्रह नंबर का डीआई जो है आईबीपीएस पीओ में पूछा गया है ना। पंद्रह नंबर का जो डीआई है आईबीपीएस पीओ में पूछा गया था, उसमें पाँच नंबर का कैसलेट, दस नंबर के डीआई। तो ये जो डीआई स्पेशल क्लासेस हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लासेस हैं आप लोगों के लिए। देखिए ढाई मिनट हो गए हैं, अभी तक पहले क्वेश्चन का भी किसी का कोई आंसर आया नहीं है। जल्दी से आप लोग मुझे आंसर बताएं, सभी लोग जल्दी से आंसर बताएं भाइयों। चलो मैं तीन मिनट दे देता हूं कि थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन है तो आप आराम से इसको सॉल्व कर लें। तो चलिए तीन मिनट आपके ख़त्म होते हैं यहाँ पर, तो इसको ख़त्म कर देते हैं। अब देखिए मैं आपको सॉल्व करके बताता हूँ। तो यहाँ पर आपने देखा होगा पूरा डेटा दे रखा था, हिंदी इंग्लिश दोनों में मैंने यहाँ पर आपको बताया था कि हिंदी में यहाँ लिखा हुआ है, इंग्लिश में ये था। तो अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए क्या क्या क्वेश्चन है, क्या क्या डेटा दे रखा है आप लोगों को, उस पर भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। जो भी आपको डेटा गिवन है।
राइट, उस पर बात कर लेते हैं और जो भी चीजें आपके सामने हैं वो हैं। तो देखिए अगर मैं इसको सॉल्व करना चाहूं तो बड़े आराम से सॉल्व कर सकते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे, तो हमारे पास C plus plus, Java, Python और आर चार लैंग्वेज सीखने वाले लोग हैं इसमें से। तो अगर हम यहां पर देखें तो एक टेबल बना सकते हैं कि टोटल मिला के 2400 स्टूडेंट हैं। इन 2400 में से बॉयज और गर्ल्स का जो रेशियो दे रखा है आपको, बॉयज और गर्ल्स का जो रेशियो दे रखा है वो सात और पांच दे रखा है। तो देखिए आपके पास ये क्या हो गया, बारह यूनिट, बारह यूनिट की वैल्यू ये है, तो एक यूनिट दो सौ हो गया। तो बॉयज तो हो गए आपके चौदह सौ और गर्ल्स हो गई आपकी एक हजार। तो ये तो सीधा सीधा हमें पता लग गया यहीं पर। अब क्या करेंगे, अब हम देखेंगे कि भैया अगर मैं यहां पर लिख लेता हूं सी प्लस प्लस, दूसरा पार्ट लिख लेता हूं मैं यहां पर जावा, तीसरा पार्ट में लिख लेता हूं पाइथन, ठीक है, और एक लैंग्वेज है आर। तो ये चार लैंग्वेज के बारे में डेटा गिवन है, चार लैंग्वेज के बारे में डेटा आपका गिवन है, ठीक है। इन चार लैंग्वेज के बारे में कुछ कुछ डेटा आपका गिवन है। तो देखिए क्या क्या डेटा है कि 40% percent of the total student like Python. तो भैया टोटल स्टूडेंट कितने थे, टोटल स्टूडेंट थे आपके 2400, उसमें से 40% तो पाइथन को, तो 40% अगर आप इसको निकालें तो ये 960 हो जाता है, 960। तो ये टोटल स्टूडेंट हो गए। इसमें से मेल फीमेल का भी रेशियो आपको दे रखा है कि ratio of the number of boys and girls, तो बॉयज और गर्ल्स का रेशियो दे रखा है आपको। तो बॉयज और गर्ल्स का जो रेशियो दे रखा है कि बॉयज और गर्ल्स का जो रेशियो दे रखा है वो दे रखा है आपको फाइव is to three. तो यहां पर क्या होगा, यहां पर हम दो कॉलम बना देंगे यहां पर कि एक में तो बॉयज आ जाए, एक में आ जाए गर्ल्स, राइट। तो यहीं पर लिखता चला जाऊंगा और दोनों चीजें बॉयज इधर लिख लेंगे, गर्ल्स यहां पर लिख लेंगे। तो देखिए आपके पास ये क्या है, आपके पास ये हो गया पांच और तीन आठ, आठ यूनिट की वैल्यू 960 है, तो आठ से डिवाइड करोगे आप इसको 120 बार डिवाइड होगा, तो बॉयज आ जाएंगे आपके 600 और गर्ल्स आ जाएंगी आपके पास 360। ये हो गई आपकी क्या गर्ल्स, और ये क्या हो गए आपके बॉयज, राइट। इतनी बात समझ में आ रही होगी। अब ध्यान से देखिए कि the number of boys, the number of boys who like C plus plus is 10% less than the number of boys who like Python. तो बॉयज का 10% कम है C plus plus. तो मैं यहां पर मैंने कहा था ना कि अगर मान के चलो बॉयज यहां पर लिख देता हूं और गर्ल्स, तो ये देखो बॉयज यहां पर मैंने लिख दिया और ऐसे गर्ल्स में यहां पर ऐसे ये बना देता हूं। तो बॉयज यहां पर कितने, इससे 10% कम है, तो 540 यहां पर बॉयज आ जाएंगे।
600 का 10 परसेंट कम कर दो, 600 का जैसे ही 10 परसेंट कम करोगे, 600 का जैसे ही 10 परसेंट कम करोगे, 60 कम हो गया, तो ये क्या हो गया आपका 540 हो गया। ये बात समझ में आ रही है? I hope यहां तक सब लोगों को सारी चीजें समझ में आई होंगी। सबसे पहले क्या करना था, 2400 को सात और बारह, सात और पांच के रेशियो में डिवाइड करना था। तो ये बॉयज हो गए थे 1400 और गर्ल्स हो गई थी 1000। अब उन 1400 लड़कों में से भी पाइथन को चूज करने वाले 960 टोटल हैं, 2400 में से 960 बॉयज हैं 600, राइट। तो ये कहानी है आपके सामने। अब देखिए, the number of girls who like R is 20% less than the number of girls who like Python. तो आर को लाइक करने वाली गर्ल्स कितनी है, number of girls who like R, तो आर को गर्ल्स, गर्ल्स हमने यहां लिखा हुआ है, तो ये इससे 20% कम है, तो 20% इसका कितना होगा, 10% तो 36 है, तो 20% कितना हो जाएगा 72। 72 जब आप इसमें से माइनस करोगे, तो 72 जब आप इसमें से माइनस करोगे तो ये आ जाएगा 8, और फिर से 8 और 288 आएगा आपका, 288 आ जाएगा, राइट। अब 288 वाला पार्ट आपके सामने आ चुका है। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए, the number of girls who like Python, अच्छा, the ratio of the boys and the number of girls who like R is seven is to twelve. तो देखो seven is to twelve number of boys, तो अगर ये वाली जो वैल्यू है, ये वाली वैल्यू अगर 12 यूनिट की है तो यहां पर 7 यूनिट की वैल्यू निकालनी है, ये तो 7 की निकालनी है ना। तो देखो 12 से जब मैं इसको डिवाइड करूंगा तो 2 बार और 24 बार, और ये क्या निकालना है हमें 7 यूनिट, तो 24 गुणा 7 कितना होता है 168। तो 24 गुणा 7 आप करके भी देख लो कि, अ, सात छह को अट्ठाईस, आठ, दो कैरी फॉरवर्ड, 14 और दो सोलह, तो 168 हो गया आपका। ये बात आपको समझ में आ रही होगी। अब ध्यान से देखिए क्या बोल रहा है, rest of the boys like Java. देखो बॉयज कौन कौन से हो गए, 168 बॉयज यहां पर हो गए, 600 यहां पर हो गए, 540 यहां पर हो गए। और जो टोटल की अगर बात करें कि टोटल सबको लाइक करने वाले तो 2400 लोग हैं, लेकिन यहां पर ये 1400 हैं और यहां पर 1000 लड़कियां हैं। तो ये वाला, ये वाला और ये वाला 1400 में से माइनस कर दो तो यहाँ के, अ, जावा को लाइक करने वाले लोग पता लग जाएंगे, जावा को लाइक करने वाले बॉयज पता लग जाएंगे, क्योंकि रेस्ट जो है वो जावा को लाइक करते हैं। तो देखिए अगर मान के चलो ये 500 है और ये 600 है, तो 500 और 600 कितना हो गया, ध्यान से देखिए 1100, 1100 कम कर दें तो कितना बचा 300। अब इसका जो 40 है ना वो इसको दे दो तो ये बन जाएगा 208, बनेगा कि नहीं 208। तो भैया 300 में से 208 और चला जाए, 300 में से 208 और चला जाए तो जावा कितने बॉयज जावा को लाइक करेंगे, 92। अब आप 92 इसको ऐड कर देना, तो अगर आप 8 इसको दे दें तो ये 92 इसमें जब ऐड होगा तो ये बन जाएगा आपका कितना, आ, ये बन जाएगा आपका 260, है ना, 260 बन जाएगा। 260 को जब आप इसमें ऐड करेंगे तो 800, 800 और 600, 1400 बात बराबर है। तो हमने सही कैलकुलेशन की है। अब देखिए ratio of the number of boys and girls who like Java is 23 is to 24। तो जावा के बॉयज और गर्ल्स का रेशियो, तो ये अगर 23 है तो एक का वैल्यू क्या है, 4 है, तो 24 का वैल्यू कितना होगा, 24 इंटू 4, तो यहां पर क्या आ जाएगा 96। ये भी पता लग रहा है। अब देखो 96 लड़कियां यहां पर है, 288 यहां पर है, 360 यहां पर है, तो यहां पर कितनी लड़कियां होंगी, 1000 में से इन तीनों को माइनस कर दें, इसको, इसको और इसको, तो 1000 में से माइनस कर देते हैं, बड़े आराम से हो जाएगा। कैसे होगा वो एक बार चेक कर लेते हैं कितना आएगा। तो देखो अगर इसमें से 4 इसको दे दें तो 100 बन जाएगा, 100, तो ये कितना बन गया 460 बन गया ना, 460। तो स-, अ, 4 इसको दे, या फिर आप ऐसे काउंट, लिख लिख के काउंट भी कर सकते हो अगर आपके दिमाग में इतना, अ, बात नहीं आ रही हो तो वैसे तो डायरेक्टली कर सकते थे। तो ये आ गया जाएगा 4, एक कैरी फॉरवर्ड हो गया, 9 9 18 और 6 24, और ये हो जाएगा आपका 744, क्योंकि 2 कैरी फॉरवर्ड हो गया आपका 744। तो 1000 में से 744 अगर आप माइनस कर देंगे तो अब आपके पास कितना बचेगा, 256। तो यहां पर वैल्यू आ जाएगी 256, ठीक है। तो अगर आपको यहां पर सी प्लस प्लस को लाइक करने वाले निकालने हो तो इनको आप ऐड कर सकते हैं। ऐड करोगे तो क्या आ जाएगा, 796 आ जाएगा। अगर इनको ऐड करेंगे तो 96 ये आ जाएगा आपका 8 और 188 आ जाएगा। और इन दोनों को ऐड करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, 6 और एक कैरी फॉरवर्ड 14 और एक 15, एक कैरी फॉरवर्ड फिर से 300 और एक 400। तो I hope आपको बात समझ में आ गई होगी कि सारी की सारी टेबल बन गई है। अब देखो number of girls who like C plus plus is what percent of the number of boys who like Python. तो देखिए बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। सी प्लस प्लस में जो गर्ल्स हैं वो हैं 256 and boys who like Python, Python को, uh, कितने हैं 600। तो 600 जो है, 256 जो है वो 600 का कितना प्रतिशत है, बस ये निकालना है, है ना। तो ये निकाल सकते हैं बड़े आराम से। दूसरा क्वेश्चन क्या था आपका, तो देखो number of girls who like C plus plus, तो सी प्लस प्लस को लाइक करने वाली गर्ल्स कितनी है, 256। तो देखिए 256 जो है 600 का कितना प्रतिशत है, यही तो निकालना है।
जीरो से जीरो कैंसिल आउट। देखो छः चौको चौबीस और एक कैरी फॉरवर्ड, छः दूनी बारह पॉइंट छः छः परसेंट, तो बयालीस पॉइंट छः छः परसेंट। तो पहला ऑप्शन अगर हम देखें बयालीस पॉइंट छः सात, तो ये वाला आंसर आ जाएगा। आ गया कि नहीं? तो टेबल बनते ही अब आपके सारे के सारे क्वेश्चन बड़े आराम से सॉल्व हो जाएंगे, कोई परेशानी नहीं होगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। I hope आपको समझ में आया होगा किस तरीके से मैंने टेबल बनाई है। बात समझ में आई? चलिए ये वाली कहानी आपको सम... अब देखो सी प्लस प्लस पसंद करने वाले लड़कों की संख्या, सी प्लस प्लस पसंद करने वाले लड़कों की संख्या और आर पसंद करने वाले लड़कियों की संख्या का अनुपात ज्ञात करें। तो ये भी कर लेते हैं। सी प्लस प्लस को पसंद करने वाले लड़के हैं ये 540 और आर को पसंद करने वाली लड़कियां कितनी है 288, यही है ना। आर को पसंद करने वाली लड़कियों की संख्या, तो ये था हमारे पास 540 और ये था हमारे पास 288। तो अगर आप ऐसे देखें, एक तो 9 से और एक तो 6 से कट हो रहा है, तो 9 से भी कट करोगे तो ये 60 बार कट होता है और 9 से कट करोगे तो ये नौ तीन सत्ताईस और नौ दूनी अट्ठारह, चार से ये 15 बार कट हो रहा है और 4 से ये 8 बार, तो 15 और 8, तो ये फोर्थ वाला ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। तो देखिए कितने आसानी से अब सारे क्वेश्चन आप आराम से कर पाएंगे। अब देखो सी प्लस प्लस पसंद करने वाले लड़कों की संख्या, तो ये अभी अभी हमने कैलकुलेट कर ही लिया। अब क्वेश्चन क्या है आपका, ये तो हो गया। जावा पसंद करने वाले छात्रों की कुल संख्या और आर को पसंद करने वाले छात्रों की कुल संख्या के बीच का अंतर। तो जावा और आर, तो देखिए कुल संख्या में अंतर पूछ रहा है जावा और आर में। जावा और आर में, तो जावा में 188 है और यह है 456। तो जब हम छः, ये आ, आपका 8 बचेगा, फिर ये आपका 6 बच जाएगा, फिर दो, दो सौ छियासठ आंसर आ रहा है, 266 आपका आंसर आ रहा है। तो 266 आ रहा था, तो ना ना 268 आएगा, सॉरी 268 ही आ रहा था। देखिए मैं दोबारा से आपको बता देता हूं क्यों आएगा 268। तो देखो आपको 456 में से 188 घटाना है तो 268 ही आएगा। किसमें से? 456 में से, 456 में से 188 घटाना है ना, तो देखो 8, फिर ये हो गया 9, फिर ये 6 और ये 2, तो 268 आ गया। ठीक है, तो सारे क्वेश्चन अब आराम से कर लोगे। पाइथन पसंद करने वाली लड़कियों की संख्या, पाइथन पसंद करने वाले लड़कों की कुल संख्या का कितना प्रतिशत है, बड़े आराम से सॉल्व हो जाएगा।
लड़कियों की संख्या पाइथन के लड़के, तो पाइथन में लड़कियों की संख्या 360 है, लड़कों की संख्या जो है तो क्या बोल रहा है 360, तो 360 जो है 600 का कितना प्रतिशत है, यही तो पूछ रहा था। तो अब आप देखें तो 6 से ये 36 और 6 से ये 10, तो जीरो साठ परसेंट है। ये साठ परसेंट नहीं है क्या? कोई कुछ अलग पूछा है क्या? पाइथन पसंद करने वाली लड़कियों की संख्या, पाइथन पसंद, अच्छा छात्रों की संख्या का पूछा है, सॉरी मैंने स्टूडेंट के उस पर निकाल दिया। तो हमसे ये पूछा है कि ये जो 360 है 960 का कितना प्रतिशत है, राइट। तो देखो 12 से अगर हम बारह अट्ठे बारह से तीन बार और बारह अट्ठे छियानवे, थ्री बाई एट कितना होता है थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, तो आंसर आ जाएगा ये। तो अब आप सारे क्वेश्चन कर लेंगे। अब देखिए बहुत ही आप लोगों के लिए एक और सरप्राइज, आपको एग्जाम पर जो है ना इतने सरप्राइजेस देता है, इतने सरप्राइजेस देता है। कोई भी कोर्स खरीदो आप, चाहे तो एफसीआई का फेज वन फेज टू खरीदो, चाहे एसबीआई पीओ खरीदो, चाहे आप ibps पीओ खरीदो, चाहे कोई भी बैच, चाहे एसबीआई क्लर्क, सब पर आपने कोड लगाना है दिवाली 75, तो सभी कोर्सेज पर आपको 75% का डिस्काउंट मिलेगा। कितने का? 75% का डिस्काउंट। जो सेल चल रहा था उसी के कंटिन्यूएशन में अब दिवाली सेल भी आप लोगों के लिए है। तो देखिए कितना फायदा होने वाला है आप लोगों को। जो 3000 का कोर्स है वो 750 रुपए में मिलने वाला है, और ज्यादातर हमारे सारे कोर्सेज तीन, तीन हजार के हैं, तो अब वो केवल और केवल प्री प्लस मेंस दोनों के कोर्सेज हैं। जैसे फेज वन फेज टू का है, एसबीआई पीओ का प्री प्लस मेंस है, एसबीआई क्लर्क का प्री प्लस मेंस है, सब आपको सात सौ उनचास रुपए में मिलने वाला है या सात सौ पचास रुपए में। आपने दिवाली 75 कोड यूज करना है। तो दिवाली 75 कोड यूज करें और पाएं 75% का डिस्काउंट। सभी लोग इस इंफॉर्मेशन को अपने जान पहचान के लोगों तक जरूर पहुंचाएं। जो भी एफसीआई या बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं उन सब लोगों के लिए हमारे पास कोर्सेज हैं। कहां से खरीदना है? एग्जामपुर ऐप को डाउनलोड करिए, एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड करिए, पेड बैचेज में जाइए। पेड बैचेज में जाने के बाद आप एफसीआई बैंकिंग का मिशन एसबीआई पीओ या आपका टारगेट 2.0 एसबीआई क्लर्क कहीं ना कहीं आपको दिख जाएगा, या बैंकिंग चूज कर लें, वहां पर चूज करने का भी ऑप्शन आता है। एकदम इधर राइट इधर कॉर्नर पर आप जैसे यहां पर तीन लाइनें बनी होंगी उन पर ऐसे क्लिक करोगे, सेलेक्ट करोगे तो आ जाएगी लिस्ट, लिस्ट खुल के आएगी, तो उसमें बैंकिंग चूज कर लेना, फिर बैंकिंग के सारे पेड कोर्सेज का नाम आने लगेगा, जो भी आपको लेना है वो ले सकते हो।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, इसको आप सॉल्व करिए, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। फिर से मैं आपको तीन मिनट का समय देने वाला हूं, तीन से चार मिनट का समय फिर से मैं आपको दूंगा और बड़े आराम से आप लोग I think इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तीन से चार मिनट का समय मैं आपको देता हूं, टाइमर लगा देता हूं। क्वेश्चन क्या है तो क्वेश्चन मैं आपको अभी दिखाऊंगा। पहले तो आप इसको हिंदी इंग्लिश दोनों में रीड कर लीजिए, हिंदी इंग्लिश दोनों में रीड कर लीजिए बड़े आराम से। तो I hope आप लोगों ने क्वेश्चन को रीड कर लिया होगा। अब आप देखिए, आपको क्वेश्चन आता है सामने और इसके लिए मैं आपको पहला क्वेश्चन है इसलिए आपको थोड़ा सा ज्यादा टाइम मिलना चाहिए, तो मैं आपको दो से तीन मिनट का समय देता हूं, आप आराम से सॉल्व करिए। तीन मिनट का समय है, आप लोग इसको सॉल्व कर लें। सभी लोग जल्दी से सॉल्व करिए और तीन मिनट का समय आपको दिया जा रहा है, जल्दी से आप लोग सॉल्व करें। जो भी आपका आंसर आता है वो आप मुझे बताएं और आप लोग दिवाली कैसे मना रहे हो मुझे भी बताओ।
सो देखिए, दिवाली में पटाखे वटाखे चलाने हैं, बट क्या करना है आपने, सेफ रहना है, क्योंकि मैं एक बार अपना घर जला चुका हूँ बचपन में। जब मैं, मुझे पता है कि मैं या, या तो नाइन्थ या टेंथ में था, तो गांव में, गांव में रहता था, तो हमारे गांव में दो कमरे बने हुए थे, उनके आगे छप्पर डले हुए थे, है ना। तो मैंने पटाखा चलाया और वो उस जलता हुआ पटाखा छप्पर के ऊपर चला गया। अब आपको तो पता ही है छप्पर क्या होता है, फूस का बना हुआ होता है। तो जो आग लगी है घर में, उसके बाद से मैंने पटाखे चलाने छोड़ दिए थे। नाइन्थ क्लास के बाद मैंने कभी पटाखे नहीं चलाए। उसके बाद मैंने I think last या लास्ट टू लास्ट ईयर थोड़े बहुत, वो भी कहीं पर भी कोई गांव में अब वैसे छप्पर नाम की चीजें अब तो रही नहीं, अब तो सब टीन वगैरह हो गई हैं और ऐसा कुछ जलने वलने का कोई आसपास कुछ था नहीं, तो वो दो चार शौकिया रूप से चला दिए थे। तो इन चीजों का आपको ध्यान रखना है कि शाम को पटाखे चलाओ तो ऐसा ना हो किसी के छान छप्पर में, किसी के जो कंडे रखते हैं, बिटौरे जो बने होते हैं, उनमें तुमने आग लगा दी, किसी का ईंधन रखा होता है, है ना। तो इस टाइम आपके बाजरे वगैरह कट के आएंगे, करब रखी हुई होंगी लोगों की बहुत सारी इधर उधर, तो किसी में कुछ आग मत लगा देना आप लोग। चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करिए। तीन मिनट का समय है, जल्दी ही खत्म होने वाला है और फिर मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व करके बताऊंगा कि कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना था। इस टाइप के क्वेश्चन आपको प्री एग्जाम में काफी सारे पूछे जा रहे हैं, एसबीआई पीओ में पूछे जा सकते हैं, आईबीपीएस पीओ में आपने देखा होगा हर बार एक कैसलेट पूछा गया था, और ऐसे ही बहुत डिफिकल्ट नहीं थे बट आसान थे, बट हाँ थोड़े से कैलकुलेटिव, थोड़े से अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आपको एसबीआई में पूछे जाने के चांसेस हैं, इसीलिए मैं आपको ये डीआई स्पेशल करवा रहा हूं।
ये मैं कह रहा था कि मैं मतलब से रिकॉर्डिंग नहीं कर पा रहा हूँ। मैं ये कह रहा था कि मैं साइट पे डायरेक्ट क्लास करता हूँ।
मैं रिकॉर्डिंग उन्नीस आठ कर दिया हूँ। मैं आपको।
तो देखिए चार मिनट हो गए। आप अब चलिए मैं आप सॉल्व करके बताता हूँ। जिनका आंसर आया ठीक है, नहीं आया वो एक बार साथ साथ में सॉल्व करना और देखना किस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है। तो देखिए यहां पर आपको क्या दे रखा है, टोटल रन स्कोर्ड इन 2015 वर 1200। तो ये जो डेटा दे रखा है, विराट ने कुछ रन स्कोर किए हैं, तीन अलग अलग कंट्रीज हैं, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड एंड अदर्स के नाम से। 2015 का डेटा दे रखा है, 2016 का डेटा दे रखा है, फिर आपको यहां पर 2017 का डेटा दे रखा था और उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ रहा है what were the total run scored in 2016, right. चलिए एक एक करके सॉल्व करते हैं। तो मैं यहां पर ऐसे ही तीन सालों का डेटा लिख देता हूं आप लोगों के लिए कि तीन सालों में क्या हो रहा है कि तीन दो तो कंट्रीज हैं, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड एंड अदर्स, ऐसे पूछ रहा है। तो देखो यहां पर ये अदर्स वाला पार्ट है और ये वाली जो कहानी है ऑस्ट्रेलिया, ये है आपके पास ऑस्ट्रेलिया और ये है आपके पास इंग्लैंड, राइट। ये क्या है आपके पास इंग्लैंड और ये है आपके पास ऑस्ट्रेलिया और ये है अदर्स। तो यहां पर मैं लिख देता हूं आपके लिए 2015 में कहानी क्या हुई है और फिर मैं लिख देता हूं यहां पर 2016 में क्या कहानी है और फिर मैं यहां पर लिख देता हूं 2017। तो 2016 का हमसे तो टोटल पूछ ही रहा है, तो ये टेबल बनानी है आपने। तो देखो 2015 में तो सीधे सीधे आपसे बोला गया है कि 1200 रन बने हैं, ये कह रहा है ना, run scored in 2015 were 1200। The runs scored against England were one third of the runs against others in 2016। तो 2016 में जो अदर्स के लिए जो रन बने थे वो वन थर्ड थे, किसके खिलाफ? देखो the runs scored against England is one third of the runs scored against others in 2016। तो 2016 में अगर मान के चलो यहां पर 3x run बने तो यहां पर इसका वन थर्ड है, तो यहां पर x run बने होंगे, ठीक है। अब आप देखिए the average runs scored against Australia and England was 300। तो ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड इन दोनों कंट्रीज का जो एवरेज है, इन दोनों का कंट्रीज का जो एवरेज है वो क्या दे रखा है 300 300। तो इनका टोटल आप ये कह सकते हो ना कि यार इन दोनों में मिला के 600 स्कोर किया है, दोनों में मिला के। यहां पर कितना किया है, यहां पर कितना किया वो नहीं पता, यहां पर तो हमें x की वैल्यू निकालनी है, यहां पर क्या आएगा नहीं पता, लेकिन दोनों का मिला के 600 है। तो इससे ये पता लग जाता है कि यहां पर अदर्स में 600 आएगा, ये तो गारंटी है क्योंकि टोटल 1200 है और इन दोनों में मिला के 600 है, तो यहां पर तो 600 आना तय है। बात समझ में आ रही है?
समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है पढ़ने में? चलिए अब आगे देता दे रखा है the total run scored against Australia and others was 1200। तो भाई देखो ऑस्ट्रेलिया और अदर्स के खिलाफ जो रन बने हैं वो है 1200, ठीक है। And the ratio of the total runs scored against others in 2015 to that of the total runs scored against others in 2000, uh, death of total run against in 2016 is four is to three. आहा, क्या देखिए बहुत ही बेहतरीन डेटा दे रखा है। तो यहां पर इन दोनों का रेशियो दे रखा है, इन दोनों का रेशियो कि अगर यहां पर 4 यूनिट रन बनाए हैं तो यहां पर 3 यूनिट रन बनाए हैं, तो 4 यूनिट की वैल्यू क्या दे रखी है 600, तो एक यूनिट यहां से आपका कितना निकल के आएगा 150। तो यहां पर 3 यूनिट है ना, तो 3 यूनिट तो थ्री एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी 450, 450 हो जाएगा। तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी 150। तो यहां पर अगर 150 आएगा तो यहां पर फिर ये दोनों मिला के 600 हैं, तो यहां पर इंडिविजुअल 450 आ जाएगा। ये भी आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। और देखिए यहां पर सीधे सीधे आपको ये बोला गया था 2016 में अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया और अदर्स के खिलाफ चार सौ, बारह सौ रन बने हैं, तो 450 अगर यहां पर आ गया तो 450 1200 में से अगर हम घटा दें तो आपके पास 750 ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट में रन बने होंगे। अब इंग्लैंड के खिलाफ कितने बने ये हमें कोई data, the total runs scored against England in 2016 were equal to the runs scored in 2017। तो ये जो दोनों रन है, ये वाला और ये वाला, दोनों बराबर बराबर है, कितने हैं बट अभी हमें पता नहीं है, ये बराबर बराबर है बट इतना दे रखा है। अब 2017 का पार्ट देखते हैं। The sum of the total runs scored against Australia and England is equal to the total runs scored against others and the total runs scored in 2016 were 1400। तो भाई देखो इसमें भी टोटल 1400 आपको दे रखा है। अब आप देखिए यहाँ पर क्या बोला, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के खिलाफ जो रन बने और अगेंस्ट अदर्स जो बने वो दोनों बराबर बराबर है। इसका मतलब 700 यहाँ पर है और इन दोनों का मिला के भी 700 है, इन दोनों का मिला के भी 700। इसमें क्या आएगा, इसमें क्या आएगा वो आगे देखते हैं। The total run scored against Australia were twice the runs scored against England in 2015. तो देखो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ यहाँ पर जो रन बने हैं वो यहाँ पर जो रन बने थे उसका जस्ट डबल है, तो ये आपका 300 आ जाएगा, तो ये आपका क्या आएगा 400, और ये 400 यहाँ पर है तो यहाँ पर भी 400 रहेगा। तो देखिए 2016 में कितने रन बने हैं वही तो पूछा गया है। तो आप देखें कि 450 ये और 750 ये, तो 1200, 1200 और आपका ये 400 आ गया, तो यहाँ पर जो रन बने वो कितने बने, 1600। तो यही आंसर क्वेश्चन पूछा गया था आपसे। तो आपका जो आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा, 1600। What were the total run scored in 2016? तो 2016 में कितने रन बने हैं, आपको पता लग रहा होगा कि 2016 में 1600 ही रन बने हैं। बात समझ में आई, क्वेश्चन क्लियर हो गया, किसी को कोई डाउट, किसी को कोई परेशानी तो नहीं है? अब तो सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। तो देखो दो कैसलेट डीआई कितने बेहतरीन तरीके से, और ये प्री में आने लायक कैसलेट हैं, ऐसा नहीं है कि ये मेंस में पूछा जाएगा, मेंस में थोड़ा लेवल और अबव आता है, बट हाँ प्री में आने लायक डीआई जो थे, कैसलेट डीआई जो थे, वो मैं आपको करवा रहा हूं और बड़े आराम से क्वेश्चन सॉल्व हो गया। इसमें कोई परेशानी, किसी को कोई दिक्कत है तो बेटा बताना, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो देखिए अब क्या पूछ रहा है, what is the sum of the runs scored against England in all three years. तो अगेंस्ट इंग्लैंड तीनों साल में कितना रन बनाया, तो देखिए 400, 400 और 150, 950 रन बने, सीधे सीधे 950 हो गया। अब आप इसका आंसर खुद ही करेंगे तीसरे का। What is the ratio of the total run scored against Australia in 2015 to that of the total runs scored against England in 2017? जल्दी से बताइए क्या आंसर आ रहा है, जल्दी से बोलो बेटा क्या आंसर आ रहा है। अब तो सब लोगों ने कर लिया होगा। चलिए तो आप लोगों ने सॉल्व तो कर ही दिया होगा क्योंकि ऑलरेडी सबको सॉल्व है। तो देखिए आपका 2015 में ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट में क्या स्कोर रहा, तो, अ, 2015 में ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट था 450 और इंग्लैंड 2017 400। तो देखो 9 और 8 आ रहा है, क्या आंसर नहीं आ रहा, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्या बोल रहा है, what is the difference between the total runs scored against others in 2015 to the total runs against in 2016। तो अदर्स में 2015 और 16 के खिलाफ जो रन बने हैं उनका what is the difference, तो 15 और 16 के बीच में ना, तो 15 और 16 में अदर्स के डिफरेंस पूछ रहा है। तो देखो यहाँ पर 600 है और यहाँ पर, अ, 450 है, तो 150 का डिफरेंस है, तो 150 का आंसर आ जाएगा आपका, 150 आंसर आ जाएगा। तो 150 है आंसर, तो 150 ये रहा आंसर, राइट।
ऐसे ही next question, the total run scored against Australia in 2016 is what percent of the total run scored against Australia in 2017। तो भाई अगर हम ध्यान से देखें कि 2016 में जो रन बने हैं वो 750 हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, और 2017 में जो रन बने हैं वो हैं 300। तो आपसे यही पूछा गया है ना, लास्ट क्वेश्चन है ना, बोल रहा है कि the total run scored against in 2016, तो 2016 में 750 थे, जो 750 जो है वो 300 का कितना प्रतिशत है? तो भाई आपको सीधे सीधे समझ में आ रहा होगा कि ये सीधे सीधे 250 प्रतिशत है, तो आंसर आ गया 250, राइट। तो देखिए आप लोगों के लिए वापस से फिर से एक बहुत ही बेहतरीन ऑफर, जैसा मैंने अभी अभी इससे पहले भी बताया था कि इस दिवाली सिलेक्शन वाली होनी चाहिए कि अब दिवाली से तैयार करना चालू करें तो होली पर आप बढ़िया से होली मनाएं, क्योंकि इतने ही दिनों में बैंकिंग के, एफसीआई के और ये सारे रिजल्ट आ जाते हैं। तो आपको क्या करना है, दिवाली 75 कोड यूज करके आप चाहे एफसीआई का फेज वन फेज टू का कोर्स खरीद लें तो वो भी 750 में मिल जाएगा आपको। जो 3000 का कोर्स है वो 750 में मिलेगा, और फेज वन फेज टू। ऐसे ही SBI PO का प्री प्लस मेंस जो कोर्स है उसको आप खरीदेंगे तो वो भी 750 में मिल जाएगा, या एसबीआई क्लर्क का प्री प्लस मेंस है वो भी 750 में आपको मिल रहा है। तो आपको ये जो कोर्सेज लेने हैं ये कहां से लेने हैं, एग्जामपुर ऐप से लेने हैं। एग्जामपुर ऐप डाउनलोड करें, डाउनलोड करने के बाद पेड कोर्सेज वाले सेक्शन में जाएं, वहां पर बैंकिंग सेलेक्ट करें तो सारे कोर्सेज जो बैंकिंग में पेड वाले हैं वो सब आ जाएंगे। वहां से आप दिवाली 75 कोड यूज करें और आप इन कोर्सेज पर 75% का सभी लोग डिस्काउंट ले सकते हैं। आप इस इंफॉर्मेशन को सभी स्टूडेंट तक जरूर पहुंचाना। And once again a very happy Diwali, और मैं आशा करता हूं अगली होली आपकी सिलेक्शन के बाद हो। Thank you so much, bye bye and take care.